दोस्तो पुराने जमाने में लोग खाना बनाने के लिए लकणियों का इस्तमाल करते थे वो मिट्टी के चूलों पर लकडी को जला कर खाना बनाते थे फिर हमारा साइन्स थोड़ा और डवलप हुआ और मार्किट में LPG मतलब लिक्वी फाइट पेट्रोलियम गैस आई जिस सेफ नहीं था इसे शौर्ट सर्किट और करेंट लगने का खतरा बहुत ही ज्यादा रहता था गैस और इलेक्ट्रिक हीटर की कमी को दूर करने के लिए और इनको ध्यान में रखते हुए वैग्यानिकों ने इंड़क्शन हीटिंग के सिधानत पर इंड़क्शन कूकर को ब करता है और इसमें बिना आग जले खाना कैसे बन जाता है तो अगर आप किसी भी इंड़क्शन कूकर को खोलोगे तो आपको में चार पार्ट्स दिखाए देंगे एक इंड़क्शन कॉइल एक में सर्किट एक डिस्प्ले पैनल और एक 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 जॉस्ट फैन इन चारों पा काम करता है चलिए इससे गहराई से समझते हैं अगर आप 10 या 12 के स्टुडेंट रहा चुके होंगे तो आपने फिजेक्स में पढ़ा होगा कि अगर किसी वायर में इलेक्ट्रिक करेंट फ्लो कर रहा हो तो उस वायर के चारों तरफ इलेक्ट्रो मैगनेटिक वेप्स निक कर दे और इसमें इलेक्ट्रिक करेंट को फ्लो करवाए तो इलेक्ट्रो मैगनेटिक वेप्स वायर के चारों और घुमें लगेगी इस बार ये इलेक्ट्रो मैगनेटिक वेप्स अपने बगल वाले इलेक्ट्रो मैगनेटिक वेप्स से टकराएगी अब अगर हम इसमें को तुओ वस्तु गर्म होकर लाल हो जाएगी ऐसा इसलिए होता है क्योंकि electromagnetic waves के आपस में टकराने के कारण इस coil के बीच में रखे हुए लोहे के अंदर atoms vibrate करने लगते हैं और आपस में टकराने लगते हैं के कारण इस लोहे के अंदर के atoms के बीच में आपस में घर्षन होने लगता है और आपको साइद ये बात पता होगी कि घर्षन से गर्मी उत्पन होती है इसी वज़ा से coil के अंदर रखा हुआ लोहा गर्म से लाल हो जाता है इसे ही induction heating का ये animation मैंने आपको सिर्फ समझाने के लिए दिखाया था लेकिन real में जो induction heating device होता है इसमें इस induction coil को करण देने के लिए बीच में एक PCB circuit board का इस्तमाल किया जाता है जो इसे short circuit से बचाने और coil में electric frequency को बढ़ाने और घटाने का काम करता है induction cooker ठीक इसी induction heating के सिधानत पर काम करता है induction cooker में भी तामवे का गोल गोल flat fold किया हुआ एक coil होता है और इसी coil से electromagnetic waves निकलते हैं इसके induction coil के उपर एक ceramic plate होता है जो बहुत ज़्यादा heat को भी सह सकता है इस ceramic plate के उपर जब कोई लोहे का बरतन रखते हैं तब coil से electromagnetic waves निकल कर उस लोहे के बरतन से टकराने लगते हैं जिससे उस लोहे के बरतन के atoms में घरसन होने लगता है और बरतन गर्म हो जाता है इस तरह एक induction cooker पर असाने से खाना बन जाता है अब आपके दिमाग में एक और सवाल आ रहा होगा कि induction cooker सिर्फ लोहे के बरतन पर ही काम क्यों करता है तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि induction coil में magnetic waves निकलते हैं अब आप ये बात तो जानते ही होंगे कि magnet यानि की चुमबक लोहे को अपनी तरफ खीचता है electromagnetic waves में भी magnetic waves होते हैं ये waves लोहे के atom को अपनी तरफ attract करके उसमें electromagnetic waves को छोड़ते रहते हैं जिससे लोहे का वरतन गर्म हो जाता है अब जानते हैं induction cooker के अंदर बचे parts के बारे में induction cooker के अंदर इस exhaust fan का काम इसके अंदर के गर्मी को बाहर निकालना है इसमें लगे इस main board का काम short circuit से बचाना और induction cooker में एक सही frequency के current को पास करवाना है इसमें लगे इस display panel का काम induction cooker में flow हो रहे current को बढ़ाना और घटाना है मुझे उम्मीद है कि आप ये अच्छी तरह से समझ चुके होंगे कि एक induction cooker कैसे काम करता है वीडियो कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके बता अच्छा लगा है तो लाइक जुरूर करना